नी 2024 के results के साथ जुड़ी हुई इन सारी tensions को finally NTA ने जवाब दिया है अपना NTA ने और Ministry of Education ने मिल करके वही गोर्मेंट की तरफ से finally ये चार member committee बना दी गई है जिसमें एक former UPSC chairman और तीन academicians को रखा गया है अब इस committee का काम है कि finally recheck करें उन results को और ये जो results है basically जो grace marks बच्चों को दिये गए थे करीबन 1500-1600 candidates को जो time के loss के चलते grace marks दिये गए थे तो वापस से उनका result जो है वो recheck करा जाएगा now very important है कि इस committee ने अपना काम करना अपना investigation जो है वो शुरू कर दिया है that is a good thing so very soon हम expect कर सकते हैं आने वाले Saturday के अंदर कि इनका result जो है या इनकी तरफ से जो भी investigation का outcome है वो बहुत जल बच्चों को मिलने वाला है so finally बच्चों आपके सारे प्रयासों के चलते इस सारी है भाई ठोस कदम लिए गए है तो उम्मीद करते हैं आने वाले समय में हमारे पास कुछ अच्छी डेफिनेटली जरूर आएगी नई अपडेट्स के लिए बड़ेरों चानल के सारे